Hi everyone, welcome back to my channel meenuslife. Friends, आज मैं जो reaction देने जा रही हूँ वो khote bhai पर देने जा रही हूँ। आ, आप सब कैसे हैं पहले ये बताइएगा, मुझे पहले यही पूछना चाहिए था। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप सब कैसे हैं? तो मेरा khote bhai से ये कहना है कि ये कैसे भाई हैं, ये कैसे भाई हैं कि इनका खून नहीं खौला, इनकी बहन के साथ इतना कुछ हो गया। ठीक है, नॉर्मल घर के लड़के होते ना तो वो क्या करते, वो भाड़ में जाता चैनल, भाड़ में जाता सब कुछ, अपनी अच्छी इमेज बनाने में नहीं लगे रहते। वो एक video बनाते और video बनाकर बोलते कि जो भी मेरी बहन के साथ ऐसा कर रहा है मैं उसे नहीं बख्शूंगा। सीधी सी बात है, अगर ये भाई साहब शरीफ होते तो। बट ये शरीफ तो खुद नहीं है, शरीफ तो ये खुद नहीं है, बल्कि आज तो इनके चेहरे पे बहुत दुख झलक रहा था। आज तो इनके चेहरे पे बहुत दुख झलक रहा था ना कि कुछ लोगों ने अनसब्सक्राइब कर दिया चैनल को। आपको सारे लोगों को सब्सक्राइब कर देना चाहिए, ठीक है। आपके सब्सक्राइबर्स ज़ीरो हो जाने चाहिए। आपने खुद से किया क्या है जो आपको सब लोगों ने सब्सक्राइब अनसब्सक्राइब कर दिया तो आप दुखी हो रहे हैं? आपने क्या सब्सक्राइबर्स अपने बल पर कमाए थे, अपनी मेहनत से कमाए थे आपने, जो आप दुखी हो रहे हैं? क्यों दुखी हो रहे हैं आप? आपको तो दान में मिली हुई, मिले हुए थे ना सब्सक्राइबर्स, आपकी बहन ने प्रमोट किया था आपको। आप नेपोटिज्म के बल पर आए हैं तो आपको दुख होने का कोई मतलब ही नहीं बनता है, ठीक है। शर्म आनी चाहिए आपको पहले तो कि आप अपनी एक विडो बहन के बल पर आए हैं वाईटी पर, ठीक है। और आने के बाद सबसे पहले आपने एक थ्रेटनिंग video बनाया था जो कि वाईटी ने रिमूव किया है। उसके बाद आप झाड़ू पोछा पर आए, नॉर्मल व्लॉगिंग करेंगे आपने बोला था ना, आप नॉर्मल व्लॉगिंग करेंगे। उसके बाद आप आ गए ट्रैवलिंग पर। ट्रैवल वीडियोज़ ऐसे होते हैं जो आप कर रहे हैं, ट्रैवल वीडियोज़ ऐसे होते हैं, लड़की घुमाना। कौन सा ट्रैवल ब्लॉगर लड़कियों को घुमाता है? मैं बहुत सारे ट्रैवल ब्लॉगर्स को नहीं देखती हूँ, इसलिए मुझे आइडिया नहीं है। तो आप आके स्पेशली मुझे बता दीजिएगा कि कौन सा ट्रैवल ब्लॉगर लड़की घुमाता है, मैं देख लूँगी, मैं देख लूँगी, उस उनको भी देख लूँगी, ठीक है। आप लड़की को लेकर जंगल में घूम रहे हैं, आपकी बहन इतना प्रॉब्लम फेस कर रही है यहाँ पर, उसकी तो आपको शर्म आई नहीं। आपकी बहन प्रॉब्लम फेस कर रही थी या ड्रामे कर रही थी ये तो हमें नहीं पता है। एक्चुअली असलियत क्या है ये तो भगवान ही जानते हैं या आप लोग ही जानते हैं, और तो कोई जानता नहीं है। तो फिर आप कैसे बोल सकते हैं आपको दुख किस बात का हुआ? आप क्या बोल रहे हैं मेरे पास डिग्री है, मुझे पंद्रह बीस हज़ार की नौकरी मिल सकती है। सिर्फ पंद्रह बीस हज़ार?
सिर्फ पंद्रह बीस हज़ार? ऐसी कौन सी डिग्री है जिससे सिर्फ पंद्रह बीस हज़ार ही मिलते हैं आपको? हाँ, और आपने आपने क्या बोला? आपने ये बोला कि लॉकडाउन में आपकी जॉब चली गई थी। अगर लॉकडाउन में जॉब, ठीक से मैंने सुना नहीं था, अगर लॉकडाउन में जॉब गई भी तो दोबारा जॉब मिल सकता था। हमारे भी कुछ जान पहचान के लोग थे जिनका लॉकडाउन में जॉब गया था, ऐसा नहीं है कि नहीं गया था। I agree कि लॉकडाउन में बहुत सारे लोगों की जॉब गई है, पर वो वापस जॉब कर रहे हैं। आपने तो एक सीधा सा रास्ता ढूंढ लिया कि आपको पंद्रह बीस हज़ार की जो नौकरी मिलेगी, पंद्रह बीस हज़ार से ज़्यादा आपकी बहन पैसे छाप रही है, तो इसलिए आप आ गए। आपने एक सीधा सा आसान सा रास्ता चुन लिया। अपने बल पर तो आप आए नहीं, आपने अपने बल पर तो कुछ किया है नहीं, फिर आपको किस बात का दुख हुआ था? आप ये बताइए, किस बात का आपको दुख हुआ था? और आप कैसे आपको बुरा नहीं लगा, कैसे आपको बुरा नहीं लगा कि आपकी बहन के लिए इतनी गंदी गंदी बातें बोली गई, इतनी गंदी गंदी। आपकी बहन ही खुद अपनी सफाई दे रही है कि वो मेरा आईडी नहीं है, मेरा आईडी नहीं है। गॉड नोज़ वो किसकी आईडी है, उसने क्या करा है, उसने खुद से करा है, क्या हुआ है, ये तो भगवान ही जानते हैं। पर आप आप कैसे चुप रह गए? शर्म आनी चाहिए आपको, शर्म आनी चाहिए, एकदम शर्म आनी चाहिए आपको, शर्म करो। समझ में आया? आप नॉर्मल ब्लॉगिंग कर रहे हैं, मेरा चैनल का video ख़राब नहीं होना चाहिए, मेरे चैनल का नाम नहीं ख़राब होना चाहिए। बहुत आराम से बोल रहे हो लोग, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। किस बल पर सप्लाई सब सब सब्सक्राइब करेंगे आपको? आपकी माँ दिन भर घर में काम करती रहती है, कभी अपनी माँ को तो घुमाने नहीं लेकर जाते हो आप, लड़कियों को तो बड़ा घुमाते हो। हाँ, और आप बहन जी, बहन जी जो आप video में आती हैं ना, video में, हाँ, ऐसे बन ठन के जो आती हैं, जो आपको महेश भट्ट की मूवी मिली हो शायद, इस तरह से आप बन ठन के आती हैं। आपके घर में बाप भाई नहीं है क्या? आपके घर में बाप भाई नहीं है? कोई आपको रोकता नहीं है? हाँ, इस नॉर्मल से सिंपल से video में आने आ, आप आ रही हैं, जंगल में घूम रही हैं, मेंस वॉशरूम में जा रही हैं, शर्म नहीं आई आपको? आगे की भी लाइफ है। ये सब देखने के बाद कौन शादी करेगा? कौन शादी करेगा? जो लड़की मेंस वॉशरूम में जाती है वन पीस पहनकर, दूसरों लड़कों के साथ घूमती रहती है जंगल में अकेले, कौन करेगा? आपको जो इतने बड़े बड़े दांत निकाल कर आपकी हंसी नहीं रुकती ना, इतने बड़े बड़े दांत निकाल कर video में आप आ जाती हैं। आप किसी सलमान खान के साथ नहीं घूम रही हैं, आप एक aalu bonde k sath घूम रही है। समझ में आया? आप जिसके साथ घूम रही है ना, वो एक आलू बोंडा टाइप सा दिखता है। शर्म आनी चाहिए आपको। लड़की हो, लड़की की मर्यादा में रहो, ठीक है? ये नहीं कि घूमना फिरना नहीं है, घूमो फिरो सब कुछ करो, मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि घूमो फिरो सब कुछ करो, पर समाज को भी देखो, लोग क्या पसंद करते हैं क्या नहीं पसंद करते हैं ये भी देखो, अपनी आगे की ज़िंदगी देखो। इन भाई साहब का containt मत बनो तुम, इन भाई साहब का containt बन के तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा, ठीक है?
इससे इससे सिर्फ तुम्हारी बदनामी हो रही है। लोग बोलते हैं लड़की भी कैसी है, कैसे निकल कर आ गई है, कैसे घूम रही है। समझ में आया? अगर मेरी ये video तुम्हारे तक पहुंच जाए तो, वैसे khote bhai तक तो पहुंचेगी, khote bhai की खोटी बहन भी देखेगी जो सबको पागल करके रखी हुई है वाईटी पर, वो तो देखेगी ही, ठीक है। और एक बात, आप, आप जो बोल रहे हैं ना, आपने बोला कि मैं, मेरी, मुझे आराम से नौकरी मिल जाती, डिग्री है मेरे पास, मैं कर सकता था, आराम से कर सकता था। आप लोग देख लो यार, कुछ लोग छोड़कर चले गए, क्यों छोड़कर चले गए, जो मुझसे प्यार करते हैं वो यहीं पे रहने रहे। आप प्यार के लायक नहीं हैं, आप प्यार के लायक नहीं। पहले अपनी बहन के लिए खड़े होना सीखो, उसके बाद। बाप के साथ गई आज भी वो पुलिस स्टेशन, आज भी पुलिस स्टेशन बाप के साथ गई है वो। तुम्हें शर्म आनी चाहिए। थू है तुम पे, एकदम थू है तुम पर। समझ में आया? तुम कैसे हो, तुम कैसे हो, शर्म आनी चाहिए मुझे। मुझे तो सोच कर भी उस लड़की के लिए दुख लगता है जो आज वो बोल रही है ना video में, उसका जवाब मैं दूंगी, क्योंकि उसने पूछा है ना, दुख लगता है क्या लोगों को, उसने पूछा है ना, मैं जवाब दूंगी उसे। मैं कल बहुत अच्छे से जवाब दूंगी, अग्रेशन में नहीं, बहुत अच्छे से जवाब दूंगी मैं जो उसने पूछा है, ठीक है। पहली बात। दूसरी ये कि तुम पहले जाओ अपनी बहन का साथ दो, बाद में ट्रैवल करना और बाद में ट्रैवल व्लॉगिंग लेकर आना। ट्रैवल व्लॉगिंग बनाने से पहले सौ ट्रैवल व्लॉगिंग्स की video देखो, उसके बाद ट्रैवल व्लॉगिंग करना। भीख में मिली हुई ये जो चैनल है ना तुम्हारा, भीख में मिला हुआ है, भीख में मिले हुए सब्सक्राइबर्स हैं, उसका दुख करने की ज़रूरत नहीं है तुम्हें। अपने बल पर आओ, अपने बल पर आओ, उसके बाद बोलना तुम, समझे? और पैर के छाले दिखा रहे हो, हाँ क्यों? तुम्हारे बाप, तुम्हारी बहन, उनके पैरों में छाले नहीं पड़ते जो सारे दिन दौड़ते रहते हैं? उनके पैरों में छाले नहीं पड़ते, उन्हें थकान नहीं होती होगी? तुम तो एसी कार में घूमते हो, वो लोग तो एक स्कूटी में धूप बरसात गर्मी हर चीज़ में घूमते हैं। उनके बारे में एक बार सोचो, अपना पैर मत दिखाओ कि छाले पड़ रहे हैं, ठीक है। सिंपैथी हासिल करने की कोशिश मत करो तुम। हद से ज़्यादा आज तुमने बोला है, तुमने ठीक बोला है, विनाश काले विपरीत बुद्धि, एकदम सही बोला है तुमने। विनाश काले विपरीत बुद्धि ही होती है। तुम्हारी बुद्धि अभी विपरीत ही काम कर रही है, अभी विपरीत ही काम कर रही है कि तुम ऑन कैमरा मैं बहन के साथ नहीं हूँ, पर बिहाइंड कैमरा मैं अपने परिवार के साथ हूँ। अच्छा, बिहाइंड कैमरा परिवार के साथ हो तो ऑन कैमरा क्यों नहीं? क्योंकि तुम्हें अच्छे से पता है कि ऑन कैमरा तुम्हारी बहन के चैनल पे सिर्फ गंद है, अच्छे से पता है, इसलिए तुम वहाँ आकर अपनी इमेज ख़राब नहीं करना चाह रहे हो। समझ में आया तुम? और तुम ये क्या बोलते रहते हो? आज तुमने क्या बोला कि तुम्हारी बहन मोटिवेट कर रही है लोगों को? हाँ, वो मोटिवेट कर रही है।
लड़कियों को मोटिवेट किया है उसने? लड़कियों को उसने मोटिवेट किया है? क्या क्या सिखाया उसने लड़कियों को, बताओ? क्या क्या सिखाया तुम्हारी बहन ने लड़कियों को? मोटिवेट कर रही है वो। शर्म नहीं आती तुम्हें ये बोलते हुए? तुम्हारी बहन के वीडियोस तुमने देखे हैं कितने गंदे हैं, उसके बाद तुम बोलते हो कि मोटिवेट कर रही है। कैसे बोल कैसे कैसे सकते हो ऐसे? मोटिवेट कर रही है वो लोगों को, नेगेटिविटी फैला रही है, सिर्फ और सिर्फ नेगेटिविटी फैला रही है तुम्हारी बहन। समझ में आया? सिर्फ और सिर्फ नेगेटिविटी फैला रही है। रोना धोना, चीखना चिल्लाना, ये सब क्या है? ये सब कोई देखने के लिए तुम लोगों को नहीं बैठा हुआ है। अपने घर के तमाशे अपने घर के अंदर करो, चार दीवारी के अंदर। वाईटी पर मत लाओ, रोड पे करो पर वाईटी पर मत लेकर आओ। समझ में आया?